ओलेट चेक इट आउट गाईस तो अगद आपके स्टून टैक में दोस्तों वीवो ने फाइनली अपने वीवो वाई सीरिस का एक काफी तगड़े स्पेक्स वाला मिड रेंज 5G स्मार्टफोन इंडियन मार्केट में लॉंच कर दिया है जिसका नाम है वीवो वाई 58 तो अगर आप चैनल पर नहीं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक भी कर देना तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इस मोबाइल के डिस्प्ले के बारे में जिसमें आपको 6.72 इंचिस के IPS अलसरेट डिस्प् अगर बात करें इस मोबाइल के स्क्रीम पोटेक्शन के तो इस मोबाइल में गुरिला ग्लास के स्क्रीम पोटेक्शन आपको देखने को नहीं मिलेगी अगर बात करें इस मोबाइल के वेट के तो यह मोबाइल आपको 199 ग्राम का देखने को मिलेगा जो कि इन एंट फिल म इस mobile में front glass और back of frame आपको plastic देखने को मिलेगा तो इस mobile का look out design एकदम classic होगा अब चलते हैं इस mobile का गले segment के तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के platform के बारे में इस mobile में n.14 operating system आपको देखने को मिलेगा जो के front touch 14 पर based होगा चिपसेट के बात करें तो इस mobile में snapdragon 4 gen 2 processor आपको द से gaming कर पाएंगे लेकिंग का वक्त आपको काफी ज्यादा हीटिंग इशो भी इस mobile में देखने को मिलेगा अगर बात करें इस mobile के graphics के तो इस mobile में Edino 613 GPU आपको देखने को मिलेगा तो gaming graphics बस आपको इस mobile में average ही देखने को मिलेंगे और gaming का वक काफ़े ज़्यादा frame drop भी आपको इस mobile में देखने को मिलेगा overall दिखा है तो दोस्तों इस mobile में एक average platform होगा अब बात करते हैं इस mobile के main camera की जिसमें आपको 50 or 2 megapixel का एक dual camera setup आपको देखने को मिलेगा camera feature में इस mobile में HDR का feature भी होगा अगर बात करें main camera की video quality की तो आप इस mobile से 1080p में decent quality की photos और video shoot कर पाएंगे अगर बात करें selfie camera की तो इस mobile में 8 megapixel का एक front camera आपको देखने को मिलेगा और front camera की video quality भी 1080p होगी overall दिखा है तो दोस्तों काफी अच्छी quality का camera segment आपको इस mobile में देखने को मिलेगा अब चलते हैं इस mobile का अगले segment के तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के memory के बारे में सबसे बहले बात करते हैं इस mobile के card slot की तो इस mobile में micro sd card slot आपको देखने को मिलेगा internet memory बस आपको इस mobile में 1928GB में ही देखने को मिलेगी अगर बात करें इस mobile के RAM की तो यह mobile बस आपको 8GB में ही देखने को मिलेगा और इस mobile में storage tab आपको UFS 2.2 देखने को मिलेगा अगर बात करें sound quality की तो इस mobile में काफी अच्छी quality का stereo loudspeaker होगा और 3.5 mm jack का feature भी इस mobile में होगा अगर बात करें fingerprint sensor की तो इस mobile में fingerprint sensor आपको side mounted देखने को मिलेगा अगर बात करें इस mobile का battery की तो इस mobile में आपको 6000 mhk काफी बड़ी LAP बैटरी देखने को मिलेगी तो आप इस mobile में एकदम non-stop gaming काफी लंबे time तक कर पाएंगे charging के बात करें तो इस mobile में 44 watt के first charging का feature आपको देखने को मिलेगा तो इस mobile का battery backup भी काफी तगड़ा होगा अगर बात करें इस mobile का कुछ common features की तो इस mobile में 2.0 type C USB port आपको देखने को मिलेगा और infrared port और NFC का feature इस mobile में नहीं होगा अब चलते हैं इस mobile का सबसे important segment की तरफ जिसमें हम बात करेंगे इस mobile के color price और release date की सबसे बहले बात करते हैं इस mobile का color की तो इस mobile आपको blue और green colors में देखने को मिलेगा इंडिया में इस mobile का price 199499 होगा अगर बात करेंगे इस mobile के release date की तो यह mobile 20 June को इंडिया में launch हो जाएगा overall दिखाया है तो दोस्तों वीवो की तरफ से इस mobile में बस average feature आपको देखने को मिलेंगे तो मेरे according अगर आपका 20,000 का budget है तो यह mobile आपको बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए क्योंकि इसी price range में आपको वीवो में कई सारे अच्छे feature वाले और भी option देखने को मिल जाएंगे तो चलिए आप सबसे आखर में बारी आती है इस mobile के rating की तो इस mobile के सारे feature को देखते हुए इस mobile की stone rating होगी 4 out of 10 अगर आपको वीडियो चल लगा तो वीडियो को like shit जरूर करना और चैनल को subscribe करके bell notification को भी on कर लेना और comment करके बताना कि आपको वीडियो कैसा लगा तब तक के लिए इतना ही मिलते अगले वीडियो में